हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैट टो माई चैनल कलरफुल कि रूशियां यह देखिए आज मैं आपके लिए यह राकी का डिजाइन लेके आई हूं यह पफ स्टिच का डिजाइन है और यह आपके पास अगर कोई भी उन है यह पोटन थ्रेड है तो आप उससे अपनी राकी बने है और यह उनके कान थोड़ी ची बन बढ़ती है आपके पास मोती यह सजाने के लिए जो भी चीज़ें आप अपने राकी को उससे सज़ेगे आईए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं यह देखिए उंगली पैसे उन लेके और हमें ऐसे स्लिप नोट लगा ले नहीं है स्लिप नोट लगाने के बाद हम चेन बनाएंगे सेवन देखिए ऐसे एक दो तीन चार पान छे साथ साथ चेन बनाने के बाद हमें फस्ट चेन में ऐसे किरोश्य उक डालके और इस तरीके से हमें अपना स्लिप स्टिच कर लेना है अब एक चेन लेनी है और हमें इस ओल मे डालके और सिंगल करोश्या करने है एक दो तेन चार पांच इस तरीके से इसमें जितने होते हैं 2016 सिंगल क्रोशिय करें मैंसे 16 इंगल खुरोशिय कर देखिए वे इस्त ह्तोhertz सिंगल क्रोशिय करते हैं मैं लाश्ट मं आगे हूं अब अब हमने यह इनिक बरहा नहएट क्रोशिया धालकर इस तरीकी स्सिरफ स्टिछ करतें डें इन यह देखिए फ्रेंड दो चेन लेने के बाद इस लूप को थोड़ा बढ़ा करके कि रोशिय पर उन लेके और इस जो यह अमारा रिंग बना है इसमें से कि रोशिय उक डालके और हमें पफ बनाने होंगे इस तरीके से चेन एक दो तीन है चार है और यह पांच है पांच वर आमने कि रोशिय पर हूं लेके और इसमें से रोशिय उक डालके और हमने पफ बना है इन सब Hemा बना करने होंगेлам दलते हैं नोर्ट लेक ao We Ben यह तीन चेन लेने के बाद ये जो गैप है इस में से किरोश्य आउक डालके और हमें लेनिया है पाय को स्टिच बनाने हैं यह आपके देखिए ऐसे स्लिप स्टिच कर देना है एक दो तीन चार फस्ट में हमने तीन चेन ली थी दूसरी बरमें च्यार चैन लेंगे और इसी समें से क्योश्य अुक डालके यह देखिये यह समें से slip stitch कर देंगे अब एक चैन लेनी दूब हम्हाय औफ हम रहें तेल के मर अग्ला अग्ला फ हमानाे अग्ला फंठ में बनेगा यह देखिये ऐसे क्योश्य पर लेके ऐसे favour त्वोज़ा लंबा करके 1 2 3 4 और यह 5 यह हमारे 5 बर मेने कि रोशिय पर उंठ लेके और इसमें से हॉल में से डाल के पफ बनाना है यह हमारी पतियां 6 भनेंगी और यह पफ की पतियां ही भनेंगी देखिए इन सब को एक साथ निकाल देंगे लेकिन किरोशिय पर दो उख बचा लेंगे इन दोनों को उन लेकर एक भर निकाल देंगे अब हमें लेने हैं 3 चेन 1,2,3 तीन लेने के बाद यह देखिए यह पफ पर हमें डालके यह देखिए इस तरीके से कर देंगे एक दो तीन तीन चेन लेके फिर हम इसी सेम जगें पर डालके और स्लिप स्टिच कर देंगे यह हमारी एक देखिए पाई को स्टिच बन जाती है यह हमारे एक पफ और यह दो पफ और इसके उपर पाई को स्टिच का डि एक बना लेना है और यह अमारी पतियां पफ की छे बनेंगे एक दो तीन चार पांच पांच वरून लेके किरोशिय पे और किरोशिय उख डाल के हमें ऐसे बना लेना है इन दोनों को फिर लास्ट में एक कर देंगे हमारे तीन बनागे हैं और इसके उपर अभी मुझे पाई कि एक दो तेन के फास्ट में लास्ट में तेन तीन चीन लेनी है और बीच वाले में मात्यार चीन लेनी है ओक है यह देखिये तो एक आपके ऑपर하하 को स्टिच बनाने के बाद हमें एक चीन लेनी है in लेने के बाद हर बड़ पफ के बाद ऐसे ही पाइक को श्टिच बनाने के बाद हमें एक चेन लेने के बाद हमें कि रोशिय पर ले −ब अब टाल vista कि और एक डाले एक है माझ दो और चेन कि दो तीन चार के पांच ग healthier कर देंगे इन दोनों दोनों को की उन लेकर कर देखे इस तरीक से मेरे पफ और उसके उपर यह पाई को स्टिच का डिजाइन बनता जाएगा देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है यह देखे फ्रेंड मेरे छे पफ कम्प्लीट हो गए है और अब हमें यह इसके उपर पाई को स्टिच भी बना लिया है एक चीन लेने क के बाद यह जो हमारा फस्ट पॉफ है इसके सब से उपर यहां पर हम यह से स्लिप स्टिच की मदद से इसे जोड़ देंगे ऐसे और एक चीन लेके हम अपनी उन को कट करने के बाद सुई की मदद से किरोशिय की मदद से हम अपनी इस उन को पीछे की तरफ ले जाके ऐसे दो-तीन बरीश मेंसे कर अब करके और इसे तक खनाएँगे दे मैंड़ ओ इसमें खले न अब इसे ए मश्ट आउन को कहंची से कट देंगे यह अमारी पफ प्लावर वाली राकी त्यार होगी आप हमेश में लगानी है डोरी डोरी आप अपनी मर्जी से कितनी भी लंबी और किसी भी डिजाइन में लगा सकते हैं यह देखिए फ्रेंड ऐसे सुई की मदद से भी आप मोती लगा सकते हैं देखिए सुई में उन पर रोके और आप अपने मोती को इसमें से ऐसे लगा सकते हैं कि यह देखिए सूंखी की मदद से यहां पर आप इस मूति को एसे टांग भी सकते हैं पीच्छे गांठ भी लगा सकते हैं ऐसे पीच्छे गाइड लगा दीजिए हैं ताकि यहां से लुग नहीं और कि रोश्य की मदथ से ये तीन पतियां एक दो तीन इधा रखके और तीन इधा रखके यहां पर इसको दो रिक अटेज कर दीजिए देखिए इस तरीके से और सुई में मोती लेके आप यहां पर मोती भी लगा सकते हैं यह देखिए सुई में ऐसे उन को पिरोके आप मोती में से निकालके और यहां पर ऐसे एक एक दो दो या जितने आप चाते हैं उतने मोती लगा के ऐसे इसे सजा भी सकते हैं देखिए दो मोती ऐसे लगाने के बाद पिरोशिय पर ऐसे उन लेके आप यहां पर चेन बना लीजिए दस बारा जितनी भी आपको बनानी है एक दो तीन चार इस तरीके से आप दस बारा चेन बना के और उनको कट कर दीजिए तो यह देखिए फ्रेंड मेरी एराकी कंप्लीट होगी है जो की बनाने में बहुत ही असान है और देखने में बहुत ही सुन्दर है अगर आपको मेरे बताने का तरीका अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और शेयर करिए थैंक्यू